Hello everyone, welcome to PW only IAS. दोस्तों स्वागत है आप सभी का आज के सेशन के अंदर, जहां पर हम पिछले एक वीक यानी कि 6 अक्टूबर तक के, फ्रॉम फर्स्ट अक्टूबर से लेकर ये छः सात दिनों के अंदर जो भी इकॉनमी के कॉरस्पॉन्डिंग कुछ इंपॉर्टेंट Current Affairs रहे हैं, हम उन सभी Current Affairs को आज के सेशन में डिस्कस करेंगे। दोस्तों अगर आपको इस सेशन की पीडीएफ चाहिए तो आपको मेरे Telegram channel Rishabh Sharma sir PW से आपको इस टेलीग्राम चैनल से आपको पीडीएफ मिल जाएगी। स्टार्ट करते हैं सेशन को। देखो पहला एक मुद्दा जो हमें डिस्कस करना है ना, वो एफ एंड ओ के बारे में ही है। देखो पिछले कुछ टाइम से फ्यूचर्स एंड ऑप्शंस इनकी बहुत बहुत ज़्यादा चर्चा हो रही है। कुछ कारण इसके जो रहे हैं वो ये हैं कि एक तो सेबी के द्वारा डेटा निकाला गया, जहां पर पाया गया कि लगभग नब्बे परसेंट जो इन्वेस्टर्स हैं फ्यूचर एंड ऑप्शंस के अंदर जो इन्वेस्टिंग करते हैं उन्होंने अपना पैसा लॉस किया है। साथ ही साथ यहाँ पर कुछ सेबी के द्वारा जो मेजर्स थे उनको स्ट्रिक्ट किया गया है। तो इस वजह से ना फ्यूचर एंड ऑप्शन वाला मुद्दा बार बार न्यूज़ में आता ही रहता है, या rather I should say derivatives का मुद्दा बार बार न्यूज़ में आता ही रहता है। तो एक काम करते हैं, थोड़ा डिटेल डिस्कशन इस मुद्दे पे कर ही लेते हैं कि आखिर डेरिवेटिव्स क्या होते हैं, आपके किस किस तरह के डेरिवेटिव होते हैं, या फ्यूचर ऑप्शंस फॉरवर्ड्स क्या होते हैं, ये सारी चीज़ें हम आज डिस्कस कर लेते हैं। देखो वर्ड क्या है, वर्ड है आपके सामने डेरिवेटिव। डेरिवेटिव का मीनिंग पता क्या है? डेरिवेटिव का मीनिंग है जो अपनी वैल्यू किसी और से डिराइव करे। अब आप पूछेंगे अपनी वैल्यू किसी और से डिराइव करना, what does this mean? मैं आपको एक एग्जांपल देता हूं। जैसे मैं आपको एग्जांपल देता हूं चावल की। अब लेट्स से चावल का दाम आज है बीस रुपए किलो, ठीक है, ठीक है, कोई इशू नहीं है। अब यहां पर हमारा एक किसान है, ठीक है, मैंने इसका नाम रख दिया राम, ठीक है, और यहां पर एक हमारे पास दूसरा इंसान है, लेट्स से मैंने इसका यहां पे नाम रख दिया अंकित, ठीक है। अब राम तो था किसान और अंकित को चाहिए चावल, पर आज नहीं चाहिए, इनको चाहिए अंकित को एक महीने बाद। समझना इस बात को, मैंने क्या कहा, अंकित को चावल चाहिए कब? एक महीने के बाद। और राम के पास भी अभी चावल नहीं है, राम के पास चावल की खेती करी हुई है और एक महीने बाद उसकी फसल कट जाएगी, तो एक महीने बाद रावल, राम के पास चावल होंगे। अब आज चावल का दाम है बीस रुपए किलो। राम को डर पता क्या है? राम को डर ये है कि यार एक महीने के बाद जब उसकी चावल की फसल वो कटाई कर लेगा, उसके बाद कहीं ऐसा ना हो जाए कि चावल के दाम बहुत कम हो जाएं और चावल के ऊपर जितनी राम ने मेहनत करी थी वो सारी वेस्ट हो जाए। Do you understand this point? Ram को डर है ये। अंकित को चावल चाहिए अपनी फैमिली के लिए या किसी भी और पर्पस के लिए चावल चाहिए हो सकते हैं अंकित को। अंकित को आज तो मार्केट में बीस रुपए किलो चावल मिल रहे हैं, पर उसको चावल आज चाहिए नहीं, उसको चावल चाहिए एक महीने के बाद। और रा-, अंकित को पता क्या डर है? अंकित को डर ये है यार चावल कहीं महंगे ना हो जाए एक महीने बाद, कहीं वो तीस रुपए किलो ना हो जाए। तो दोनों का डर है। राम का डर ये है कि चावल कहीं नीचे ना आ जाए उसका दाम, अंकित को डर ये है कि चावल का दाम कहीं ऊपर ना चला जाए। तो दोनों के बीच ना एक कॉन्ट्रैक्ट हो सकता है। हाँ बिल्कुल हो सकता है।
ये कॉन्ट्रैक्ट कैसा होगा? ये कॉन्ट्रैक्ट दोनों के बीच में ऐसा होगा, राम बोलेगा अंकित को कि भाई एक महीने बाद ना मुझे फर्क नहीं पड़ेगा कि मार्केट में चावल का दाम क्या है, मैं तुम्हें बीस रुपए किलो को बेच दूंगा। इससे राम भी सिक्योर हो गया। राम को सिक्योर क्या हो गया? राम को ये है कि हाँ एक महीने के बाद अंकित आपके चावल खरीद लेगा बीस रुपए के हिसाब से, कोई भी दाम हो मार्केट में, मैं सिक्योर हो चुका हूँ। अंकित को क्या सिक्योरिटी होगी कि मार्केट में अगर मान लो दाम महंगा भी हो जाएगा कोई दिक्कत नहीं, मैं राम से बीस रुपए के हिसाब से खरीद लूंगा। समझ पाए हो? ये कॉन्ट्रैक्ट है दोनों के बीच में। अब मुझे बताओ यहाँ पे बात डेरिवेटिव्स की कहाँ से आ गई? डेरिवेटिव्स की बात पता क्यों हुई? ये कॉन्ट्रैक्ट की वैल्यू कहाँ से डिराइव हो रही है? आप बोलोगे सर कॉन्ट्रैक्ट की वैल्यू हो रही है डिराइव चावल से, तो हो क्या रहा है? कॉन्ट्रैक्ट की वैल्यू किसी और से डिराइव होती है। तो ऐसा कोई भी चीज जो ना किसी और चीज से वैल्यू डिराइव करे, यानी कि रेदर I should say इसको मैं बोल सकता हूं अंडरलाइंग एसेट से जब उसकी वैल्यू डिराइव होती है ना, उसको हम बोलते हैं डेरिवेटिव। यहां पर आपका अंडरलाइंग एसेट क्या था? यहां पर अंडरलाइंग एसेट आपका चावल था। कल को ये कुछ और भी हो सकता है, आपके शेयर्स हो सकते हैं यहाँ पे चावल की जगह, आपकी करेंसीज हो सकती हैं, आपके स्टॉक्स हो सकते हैं, इंटरेस्ट रेट हो सकता है, चावल की तरह कोई और कमोडिटी हो सकती है। ये सारे अंडरलाइंग एसेट होंगे। बस ध्यान ये रखना है कि जब भी किसी कॉन्ट्रैक्ट की वैल्यू उसके अंडरलाइंग एसेट से डिराइव होती है उसको हम बोल देते हैं डेरिवेटिव। I hope यहाँ पे किसी को कोई दिक्कत नहीं हुई होगी। यहाँ पर अंडरलाइंग एसेट क्या था? चावल, तो इसको हम बोल देंगे जो कॉन्ट्रैक्ट की वैल्यू डिराइव हुई इस चावल से हुई, इसलिए इसका नाम हमने दे दिया डेरिवेटिव। डेरिवेटिव चलो समझ आ गया। अब डेरिवेटिव्स बहुत सारे टाइप्स के हो सकते हैं, जैसे एक होता है आपका फॉरवर्ड, एक होता है आपका फ्यूचर, एक होता है आपका ऑप्शन, एंड एक हो गया आपका स्वैप। देखो स्वैप तो इतना हमें पढ़ने की जरूरत नहीं है, स्वैप आपके करेंसी कॉन्टेक्स्ट में हो सकते हैं, राइट, आपका इंटरेस्ट रेट कॉन्टेक्स्ट में हो सकता है, पर बाकियों को थोड़ा हमें यहाँ पर डिटेल में समझना पड़ेगा तीनों बाकियों को। ये सारे के सारे ना डेरिवेटिव्स के फॉर्म ही हैं, ठीक है, और इनके में अंदर क्या डिफरेंस है मैं वो भी आपको एक्सप्लेन कर दूंगा। पहले ना थोड़ा फॉरवर्ड को समझ लो, एंड अगर आपने फॉरवर्ड को समझ लिया ना आपको ज़्यादातर क्लैरिटी मिल ही जाएगी। एक्चुअल में जो मैंने अभी आपको एग्जाम्पल दिया ना वो मोर और लेस फॉरवर्ड का ही एग्जाम्पल था। चलो फिर भी कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, हम एक और एग्जाम्पल ले लेते हैं। हम ले लेते हैं एग्जाम्पल यहाँ पर बनी और नैना का। ध्यान से समझना, बच्चों को बड़ी दिक्कत आती है फॉरवर्ड फ्यूचर्स ऑप्शन समझने में। आपने अगर एक बार समझ लिया ना फिर जिंदगी भर नहीं भूलोगे। अब दो लोग हैं, बनी और नैना, ठीक है। अब लेट से बनी के पास कुछ शेयर्स पड़े हुए हैं, ठीक है, कोई भी एक्स वाई जी कंपनी के इसके पास शेयर पड़े हुए हैं। अब यहां पर ना एक क्या होगा, इसका आज का प्राइस, मान लो एक शेयर का दाम आज के समय है, कोई भी एक्स वाई जी कंपनी मान लो, मान लो कोई मैंने टीसीएस का मान लिया, मान लो टीसीएस का शेयर आज सौ रुपए का है, ठीक है, और बनी के पास ऐसे दस शेयर हैं, और आज तारीख क्या है, आज तारीख है आठ अक्टूबर, ठीक है।
अब बनी पता क्या करना चाहता है, बनी इन शेयर्स को सेल करना चाहता है, पर वो आज नहीं सेल करना चाहता, वो सेल करना चाहता है लेट से एक महीने बाद, ठीक है। ऑन द अदर हैंड नैना को टीसीएस के शेयर खरीदने हैं, पर वो आज नहीं खरीदना चाहती, वो एक महीने के बाद खरीदना चाहती है, लेट से 8 नवंबर को खरीदना चाहती है, राइट। तो यहां पर कुछ टर्मिनोलॉजीज का आपको पता होना चाहिए। पहली बात, आज कितना दाम है? आज दाम है 100 रुपया। तो एक सेकेंड, आज दाम कितना है? आज दाम है 100 रुपया। तो इस 100 रुपये को हम क्या बोलेंगे? इस 100 रुपये को बोला जाता है स्पॉट प्राइस, यानी कि आज दाम कितना है, ठीक है। अब 8 नवंबर एक डे है ना, जिस दिन को यहाँ पे सेटलमेंट होगा, उसी दिन को हम बोलते हैं या तो एक्सपायरी डेट आप इसको बात कर लो, या आप इसको बोल सकते हो सेटलमेंट डेट, क्योंकि इस दिन को एक्सपायरी मतलब इस दिन को सेटलमेंट होगा, इस दिन को क्या होगा, बनी नैना को ये 10 शेयर दे देगा। बात समझे? और इनके बीच में कुछ प्राइस भी तय किया हुआ होगा कि यानी कि 8 नवंबर को कितने रुपए में बनी नैना को बेचेगा, वो भी तो तय करना होगा। बिल्कुल, मान लेते हैं कि बनी ने ये प्रॉमिस किया कि महीने बाद ना तो 100 रुपये मेरे से ही, मेरे से ले लेना शेयर, तो जो 100 रुपये ये हुआ, जो भी कॉन्ट्रैक्ट की मतलब जिस दिन सेटलमेंट होगा उस दिन जो उसका प्राइस होगा उसको हम बोलते हैं फॉरवर्ड प्राइस, फ्यूचर प्राइस, जो भी आप कहना चाहो। समझे इस बात को? और ये थी हमारी सेटलमेंट डेट। कॉन्ट्रैक्ट साइज कितना है? वो है 10 शेयर का साइज होता है ना, तो कॉन्ट्रैक्ट साइज आपके सामने है 10 शेयर का। अब यहां पर एक चीज नोटिस करो, ये ना इन दोनों एंटिटीज के बीच में ये बात हो रही है, बनी और नैना, कोई तीसरा बंदा थोड़ी है इन दोनों के बीच में, नहीं, ये दोनों आपस में डिस्कशन कर रहे हैं। जब भी ये डिस्कशन आपस में होता है ना, ऐसे कॉन्ट्रैक्ट को हम बोलते हैं फॉरवर्ड। समझ रहे हो? यहां पर कोई बीच में एक्सचेंज थोड़ी आई। एक्सचेंज मतलब जैसे आपका कोई भी एक्सचेंज होती है, जैसे आपका national stock exchange, Bombay stock exchange, multi commodity exchange, क्या कोई एक्सचेंज इसके अंदर है? नहीं, इन्होंने तो बस आपस में कॉन्ट्रैक्ट कर लिया दो लोगों ने, कोई थर्ड पार्टी यहां पर है ही नहीं। तो ऐसी चीज को हम बोलते हैं फॉरवर्ड। समझे इस बात को? अब आपके दिमाग में एक चीज आएगी, सर इन्होंने प्रॉमिस तो ये कर लिया कि एक महीने बाद 100 रुपए में बनी नैना को बेच देगा, पर लेट से उस समय मार्केट में दाम हो गया शेयर का 105 रुपए, तो क्या हुआ? तो बनी को भाई देना पड़ेगा नैना को तब भी 100 रुपए के अंदर। बनी 100 रुपए में ही देगा ना नैना को, और नैना 100 रुपए में उसको खरीदेगी भी। तो हुआ क्या, मार्केट में उसका दाम चल रहा है 105, पर नैना को वो शेयर कहीं से 100 रुपए में मिल गया, तो नैना को हो गया 5 रुपए का प्रॉफिट और बनी को हो गया 5 रुपए का लॉस, क्योंकि मार्केट में उसका दाम चल रहा है 105 रुपए, पर बनी ने कॉन्ट्रैक्ट एक महीने पहले बोल दिया था कि मैं 100 रुपए में बेचूंगा, तो यहां पर बनी को 5 का लॉस हुआ और नैना को 5 का फायदा। तो इस चीज को पता क्या बोलते हैं, एक का फायदा दूसरे का नुकसान, इस चीज को बोलते हैं जीरो सम गेम।
बनी का नुकसान इज इक्वल टू नैना का फायदा, यानी कि नेट में सम क्या हुआ, नेट में सम हुआ जीरो। बात समझे? ये होता है आपका फ्यूचर, सॉरी फॉरवर्ड। फॉरवर्ड कब हुआ? जब दो पार्टीज ने आपस में कॉन्ट्रैक्ट कर लिया, यहां पर बीच में कोई भी थर्ड पार्टी या कोई भी एक्सचेंज आपको नहीं देखने को मिली, इसको हम बोलते हैं आपका फॉरवर्ड। आई होप आपको फॉरवर्ड्स के अंदर किसी को भी दिक्कत नहीं होगी, ठीक है। अब आप पूछेंगे सर अगर फॉरवर्ड ये होता है फिर फ्यूचर क्या होता है? देखो फॉरवर्ड और फ्यूचर में ना कुछ डिफरेंसेस हैं, बस अगर आपने डिफरेंसेस वो पकड़ लिए ना, आपको दोनों में आराम से क्लैरिटी आ जाएगी। है सेम ही चीज, बस फर्क पता क्या होता है, फॉरवर्ड में ना मैंने आपको बताया, मैंने बताया कोई भी एक्सचेंज इन्वॉल्व नहीं है, ना आपका नेशनल स्टॉक एक्सचेंज, ना आपका बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज, किसी भी एक्सचेंज के बीच में नहीं काम हो रहा, ये काम बनी और नैना आपस में मिलकर कर रहे हैं। यहां पर फ्यूचर में क्या होता है ना, कोई ना कोई एक्सचेंज आ जाती है, तो दरअसल में ये क्या होता है, ये एक्सचेंज के ऊपर ट्रेड होते हैं, आप इनको खरीद सकते हो एक्सचेंज से, समझे। Plus at the same time यहां पर एक चीज बताओ, फॉरवर्ड के केस में ना कोई थर्ड पार्टी नहीं है, तो दिक्कत पता क्या आती है, दिक्कत ये आती है कि कल को एक महीने के बाद ना बनी मुकर भी सकता है अपने वादे से। क्यों? अरे क्योंकि बस उसने बोला ही तो था कि भाई मैं तुम्हें सौ रुपए में बेच दूंगा, पर जब उसको लगा यार मार्केट में तो ज्यादा महंगा प्राइस चल रहा है, तो बनी हो सकता है मुकर जाए। और क्योंकि यहाँ पर कोई थर्ड पार्टी बीच में है ही नहीं, तो आपस में सुलझाना बड़ा मुश्किल हो जाता है कई बार। तो इस केस में आपको नोटिस करना होगा कि there is a counter party risk. Counter party मतलब हो सकता है सामने वाली पार्टी कल को मुकर जाए, ये दिक्कत आती है फॉरवर्ड के अंदर। पर फ्यूचर के अंदर पता क्या है, फ्यूचर के अंदर क्या है, आपका एक्सचेंज बीच में है ना थर्ड पार्टी, आपकी कोई ना कोई क्लियरिंग एजेंसी होगी, बिल्कुल, क्योंकि एक्सचेंज आ चुकी है, क्लियरिंग एजेंसी आ चुकी है, इस वजह से काउंटर पार्टी रिस्क आपका यहाँ पर खत्म हो जाता है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट, ठीक है। और क्या फर्क है फॉरवर्ड और फ्यूचर में? एक फर्क और आपको पता होना चाहिए, यहां पर ना फॉरवर्ड और के अंदर क्या होता है, क्या हुआ, ये दोनों अपनी मर्जी के हिसाब से कुछ भी आपका आपस में कॉन्ट्रैक्ट कर सकते हैं। हो सकता है ये शेयर को करें, हो सकता है ये दस शेयर की जगह आपके ढाई शेयर कर लें, पांच शेयर कर लें, व्हाटएवर। यहां पर ना जो भी टर्म्स एंड कंडीशन होंगी वो कौन सेट करेंगे, वो बनी और नैना ही करेंगे, है ना। तो होता क्या है ना, फॉरवर्ड के अंदर आपके जो कॉन्ट्रैक्ट्स होते हैं उनकी टर्म्स जो होती हैं वो आपकी क्या होती हैं, वो टेलर मेड हो सकती हैं, वो कस्टमाइज हो सकती हैं, क्योंकि इनकी मर्जी है, दो ही तो लोग हैं, ये आपस में जो मर्जी टर्म्स रखें उनकी मर्जी है। पर जब मैं बात करता हूँ फ्यूचर की, यहाँ पर एक्सचेंज है ना, तो यहाँ पर आपके जो टर्म्स होंगे वो आपके स्टैंडर्डाइज्ड होंगे। Do you understand this point? वो फिक्स होंगे टर्म्स कि आपको भाई इतना ही, आपको इतना ही कॉन्ट्रैक्ट साइज आप खरीद सकते हो, उसके मल्टीपल लॉट्स ले सकते हो, पर कॉन्ट्रैक्ट साइज इतना ही होना चाहिए दस शेयर का। ऐसा नहीं कि दो शेयर तीन शेयर, जो भी आपका स्टैंडर्डाइज कॉन्ट्रैक्ट होगा वो उतना ही आप यहाँ पे कर पाओगे।
तो ये फर्क आपको पता होना चाहिए बिटवीन फॉरवर्ड एंड फ्यूचर। है दोनों सेम ही चीज, बस फ्यूचर वाला चीज ना थोड़ा सा ज्यादा आपका एक्सचेंज में आ जाता है, आपका एक्सचेंज ट्रेडेड हो जाता है, इस वजह से वहां पर आपका फॉर्मल प्रोसीजर ज्यादा देखने को मिल जाता है। ये फर्क अगर आपको क्लियर है ना तो आप कभी भी फॉरवर्ड और फ्यूचर में आपको दिक्कत नहीं आएगी। अब आपके दिमाग में एक सवाल और आ रहा होगा, सर लोग करते ही क्यों हैं ये फॉरवर्ड फ्यूचर वगैरह? देखो एक चीज तो होती है हेजिंग। हेजिंग समझते हो? अब मुझे ये बताओ, ये बनी ने नैना को ये क्यों किया होगा? या फिर पिछले वाला केस में आप नोटिस कर लो, यहाँ पर ये राम ने चावल क्यों सोचे होगे कि एक महीने बाद बेच दे इसको अंकित को? क्योंकि भाई उसको डर है। क्या डर है उसको? उसको डर है यार अभी तो चावल का दाम बीस रुपए किलो है, पता नहीं एक महीने के बाद चावल का दाम कम ना हो जाए। तो इसको बहुत ज्यादा डर था। इसने अपने डर को कम किया, इसने अपने लॉस को कम करने की कोशिश करी। सेम चीज अंकित को डर था, अंकित को डर था यार कहीं चावल महंगे ना हो जाए, तो अंकित ने क्या किया, अंकित ने अपने लॉस को कम करने की कोशिश करी। इसी लॉस के कम करने की टेक्निक को बोला जाता है हेजिंग। Do you understand? पहला रीजन तो ये रहता है। दूसरा रीजन रहता है आपका स्पेकुलेशन। स्पेकुलेशन मतलब कईयों को लगता है यार स्पेकुलेट करते हैं। स्पेकुलेट मतलब कि ऐसे पैसा बनाने की कोशिश करते हैं। जैसे बहुत सारे लोग फ्यूचर्स वगैरह में पैसा डालते हैं, उनको लगता है यार अगर यहाँ से पैसा भी तो कमाया जा सकता है। जैसे फॉर एग्जाम्पल अभी जैसे मान लो नैना का अगर मन करे, जैसे नैना को लगता हो कि यार फ्यूचर में आने वाले समय के अंदर किसी चीज़ का दाम बढ़ सकता है, वो पहले ही बनी के साथ कॉन्ट्रैक्ट कर लेगी कि यार मुझे सौ रुपये में दे देना एक महीने के बाद। तो हुआ क्या, मार्केट में चल रहा है दाम एक सौ पाँच का, इसने नैना में खरीद दिया सौ रुपए का, तो नैना को पांच रुपए का प्रॉफिट हो गया। तो कई बार ऐसे लोग स्पेकुलेशन करते हैं और स्पेकुलेशन से प्रॉफिट बनाने की कोशिश करते हैं। तो ये कुछ कारण होते हैं, और भी रीजंस होते हैं, पर ये दो मुख्य कारण होते हैं जिसकी वजह से लोग फॉरवर्ड्स, फ्यूचर्स वगैरह के अंदर इन्वेस्ट करने की यहाँ पे कोशिश करते हैं। ठीक है, अब आप बोलोगे सर फॉरवर्ड समझ आ गया, फ्यूचर्स भी समझ आ गया, अब ये अगली वाली चीज जो आप बात कर रहे हो ऑप्शंस, ये क्या मुद्दा है? देखो एक्चुअल में एक तो चीज आपको पता होनी चाहिए कि जब हम बात करते हैं ना स्वैप की, तो स्वैप आपका सिर्फ और सिर्फ आपको इसी केस में करेंसी हो गया, इंटरेस्ट रेट हो गया, उन्हीं में देखने को मिल जाएगा। अब जब मैं बात करता हूँ ना आपके ऑप्शंस की, ऑप्शंस में ना पता क्या होता है, ऑप्शंस में एक राइट आ जाता है। एक्चुअल में जब मैं बात कर रहा था ना आपके फॉरवर्ड्स की, आपके फ्यूचर्स की, यहां पर बात होती थी ऑब्लिगेशन की, कि आपके सामने एक कॉन्ट्रैक्ट है एंड आपके ऊपर ऑब्लिगेशन है उसको परफॉर्म करने का, ठीक है। पर जब मैं बात कर देता हूं आपके ऑप्शन की, तो ऑप्शन के अंदर आपको ध्यान क्या रखना है, ऑप्शन के अंदर आपको ध्यान ये रखना है कि ऑप्शन के अंदर सामने वाले के पास एक राइट होता है, वो उस राइट को एक्सरसाइज कर सकता है, वो चाहे तो उस राइट को ना भी एक्सरसाइज करे, ये प्योरली उसके ऊपर डिपेंडेंट होता है, समझे। जैसे आप लोग कई बार आप लोगों ने ऑप्शंस के अंदर जो लोग ट्रेडिंग करते हैं ना, उन्होंने नोटिस किया होगा कि वो एक प्रीमियम पे करते हैं शुरू के अंदर।
राइट। वो प्रीमियम पे करने के माध्यम से क्या होता है, जो भी उसके मूवमेंट्स होंगे उस पर्टिकुलर ऑप्शन के, जैसे मान लो कई बार आप निफ्टी के अंदर लेट से आप ट्रेड कर रहे हो, आप इंडेक्स के अंदर आप ट्रेड करने की कोशिश कर रहे हो, तो उसके माध्यम से हुआ क्या, उसके माध्यम से आप ये इंश्योर करने की कोशिश कर रहे हो कि कल को उसका दाम बढ़ा तो अकॉर्डिंगली आपके ऑप्शन का जो आपने प्रीमियम पे किया हुआ है आपको उसके रिगार्डिंग जो भी प्रॉफिट है वो मिलेगा। अगर नहीं आपके सही डायरेक्शन में जाता तो वहां पर आपको उस केस में लॉस मिल सकता है। Do you understand this point? तो ये जो फर्क होते हैं ना आपके, ये चीजें पता होनी चाहिए। अब ये ऑप्शंस भी आपके अलग-अलग चीजों में हो सकते हैं, चाहे आपका स्टॉक्स के केस में हो गया, आपका करेंसी हो गया, आपका कमोडिटी हो गया, इंटरेस्ट रेट हो गया, इन सभी चीजों के कॉरस्पॉन्डिंग आप चीजें देख सकते हो। पर फर्क यही होना चाहिए कि यहाँ पर आपकी चीजों की होती है ऑब्लिगेशन, पर ऑप्शन के अंदर एक राइट आपके सामने वाले के पास आ जाता है। जैसे इसने ऑप्शन अगर बाय किया है ना तो ही हैज अ राइट, ठीक है। तो ये कुछ फर्क थे जो आपको पता होने चाहिए। बाकी मैंने कुछ यहाँ पे थ्योरी भी लिखी हुई है, इनको भी मैं आपको डिस्कस कर लेता हूँ। जैसे डेरिवेटिव्स क्या होते हैं, आपके फाइनेंशियल कॉन्ट्रैक्ट्स होते हैं जो इन्वेस्टर्स को अलाउ करते हैं टू बाय और sell an asset at a future date. ये लेवरेज फॉर्म है ट्रेडिंग के, यानी कि इन्वेस्टर्स बहुत हैवी नंबर ऑफ एसेट्स खरीद सकता है बिल्कुल स्मॉल अमाउंट पे करने के, के थ्रू ही। कॉमन मैंने बता ही दिया, फॉरवर्ड, फ्यूचर ऑप्शन और स्वैप हो गया। डेरिवेटिव्स को एक्सचेंज के ऊपर भी ट्रेड किया जा सकता है एंड ओवर द काउंटर भी। अब ध्यान ये रखना है कि जब मैंने बात करी थी ना एक्सचेंज की, तो जैसे फ्यूचर्स थे, फ्यूचर क्या थे, फ्यूचर एक्सचेंज के ऊपर ट्रेड होते हैं। आपके ऑप्शन कहाँ होते हैं, ऑप्शन भी आपके एक्सचेंज पर ही ट्रेड होते हैं। ओवर द काउंटर, जैसे मैंने आपको फॉरवर्ड का एग्जांपल दिया था, वो बनी और नैना ने आपस में ही एक तरह से कॉन्ट्रैक्ट कर लिया था, तो उनको बोलेंगे ओवर द काउंटर, ठीक है। सेबी रेगुलेट करती है आपकी डेरिवेटिव मार्केट को, एंड मैंने हेजिंग और स्पेकुलेशन का मतलब बता ही दिया कि डेरिवेटिव्स का आप उसलिए यूज कर सकते हो। बाकी आप यहाँ पे नोटिस करना चाहो, फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट क्या होता है, एक एग्रीमेंट होता है अंडरलाइंग एसेट को, चाहे वो चावल हो गया, चाहे कुछ और चीजें हो गया, स्टॉक्स हो गया, करेंसी, कमोडिटी, उसको आपको बाई या सेल करना होता है at a future date. Future date देखा था ना कि कैसे एक महीने बाद की डेट वो बात कर रहे थे, और प्राइस भी पहले ही बता दिया था कि चावल इतने में बेचेंगे। Are you understand? And यहाँ पर इनको ऑब्लिगेटरी होता है कॉन्ट्रैक्ट को फुलफिल करना, बहुत हाई रिस्क होता है और इसके माध्यम से बहुत सारा प्रॉफिट और बहुत सारा लॉस भी हो सकता है। और, अ, फ्यूचर्स वाले केस में आपका ऑब्लिगेटरी होता है ना, तो कम फ्लेक्सिबल होता है। ऑप्शन कॉन्ट्रैक्ट के अंदर क्या होता है, यहाँ पर बायर के पास राइट होता है, ना कि ऑब्लिगेशन है कि वो बाय कर पाए अंडरलाइंग एसेट को at a pre determined price. तो ये बातें आपको यहाँ पे चीजें पता होनी चाहिए। सबका अंतर अगर आपको क्लियर होगा ना तो आप बड़े आराम से ऐसे क्वेश्चंस यहाँ पे कर ले जाओगे। यूपीएससी ने बहुत ज्यादा क्वेश्चन फ्यूचर ऑप्शन के रिगार्डिंग नहीं पूछे हुए, तो क्वेश्चन अगर आएगा ना तो बहुत ही आसान क्वेश्चन आएगा, आई एम श्योर, जो कि आप बहुत आराम से कर भी दोगे। अगला दोस्तों हमारा जो टॉपिक है वो है आपका प्रधानमंत्री विश्वकर्मा स्कीम के बारे में। अभी प्रधानमंत्री जी ने एम्फेसाइज किया कि जो प्रधानमंत्री विश्वकर्मा योजना है इसके माध्यम से सम्मान, सामर्थ्य, समृद्धि यानी कि रिस्पेक्ट, कैपेबिलिटी एंड प्रॉस्पेरिटी, ये कहीं ना कहीं इसके माध्यम से लोगों को मिली है। दरअसल में क्या हुआ था, पिछले साल की बात है, सितंबर 17 2023 की, उस समय पीएम विश्वकर्मा स्कीम हमारे प्रधानमंत्री जी के द्वारा लॉन्च करी गई थी। और ये आपको ध्यान में रखना है, this is a central sector scheme, यानी कि पूरा का पूरा जो पैसा होगा वो आएगा आपके सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा।
ठीक है, अब ये पता क्या करता है, आपके आर्टिसंस, आपके क्राफ्ट्स पीपल जो कि अलग अलग ट्रेड्स में इन्वॉल्व हैं, उनको यहाँ पे सपोर्ट प्रोवाइड करने की कोशिश करता है। देखो जैसे आपका कारपेंटर हो गया, ब्लैक स्मिथ हो गया, टेलर हो गया, आपका पॉटरी वाला बंदा हो गया, तो इस तरह के डिफरेंट डिफरेंट ट्रेड्स हमने यहाँ पे आइडेंटिफाई किए हुए हैं, उनको हम यहाँ पे बेनिफिट करने की कोशिश कर रहे हैं। ध्यान में ये रखना है कि जो हमारी एमएसएमई मिनिस्ट्री है ना, ministry of micro small and medium enterprises, वो यहाँ पर इस स्कीम को यहाँ पे इंप्लीमेंट करती है। बाकी आप इसके बेनिफिट्स यहाँ पे नोटिस कर पाओगे, जैसे फॉर एग्जांपल जो भी आपके आर्टिसंस हैं उनको सर्टिफिकेट मिलता है, पीएम विश्वकर्मा सर्टिफिकेट, और उनको साथ साथ आईडी कार्ड मिलता है। बेसिकली ना उनके स्किल को यहाँ पे रिकॉग्नाइज किया जाता है। देखो हुनर तो सबके पास है, नो डाउट अबाउट इट, एक तो उस हुनर को निखारा जाता है, साथ ही साथ उनको वेरीफाई करवाया जाता है कि हाँ इस बंदे के पास ये हुनर है। अब डेफिनेटली आप देखोगे, जैसे आप लोगों ने कई बार नोटिस किया होगा, जैसे अर्बन कंपनी वगैरह जैसे हैं, उनमें आप ना किसी पर्टिकुलर किसी पर्टिकुलर पर्सन के लिए काफ़ी ज़्यादा पे करने के लिए रेडी हो जाते हो, क्योंकि उसके पास ना एक वैलिड सर्टिफिकेट है कि हाँ इस बंदे को सारा काम आता है। गेटिंग द पॉइंट. मान लो कि एसी रिपेयर करने वाले बंदा है, अब आप उसको अच्छा खासा पैसा दे दोगे क्योंकि आपको पता है यार इस बंदे का सर्टिफिकेट है, he knows how to do AC repair. और कभी आप अपने घर के आसपास कोई बंदे को बुला लेते हो, उसको शायद आप कम पैसा पे करते हो। तो यहाँ पर भी हमारी कोशिश यही है कि उनको इस तरह से सर्टिफिकेट मिले, उनको आईडी कार्ड्स इशू हों, ताकि हम उनके स्किल को रिकॉग्नाइज करें, उनकी बेसिक ट्रेनिंग, उनकी एडवांस ट्रेनिंग करवाई जा पाए, एंड प्लस जब वो ट्रेनिंग कर रहे होंगे तो उनको यहाँ पे स्टाइपेंड भी उनको मिलेगा। इसके साथ ही साथ टूल किट वो अपनी परचेस करें ताकि अपने इक्विपमेंट उनके बढ़िया हो पाएँ, ई वाउचर्स उनको कॉरस्पॉन्डिंग मिलेंगे, साथ ही साथ उनको कोलेटरल फ्री लोन्स मिलेंगे, वो भी कंसेशनल इंटरेस्ट रेट के ऊपर, साथ ही साथ डिजिटल ट्रांजैक्शंस के लिए उनको रिवॉर्ड्स मिलेंगे, एंड साथ ही साथ अपने प्रोडक्ट की कैसे ब्रांडिंग करनी है, ई कॉमर्स मार्केटिंग के रिगार्डिंग उनको असिस्टेंस भी यहाँ पे दिया जाता है। तो ये कुछ चीज़ें हैं जो एमएसएमईज के अंदर हैं आपका जो प्रधानमंत्री विश्वकर्मा स्कीम के अंतर्गत, एंड यहाँ पे इनको एज एन एंटरप्रेन्योर की तरह यहाँ पे कंसिडर किया जाता है बेनिफिशरीज को। तो डेफिनेटली फॉर्मलाइजेशन भी इनका काफ़ी अच्छे से हो रहा है इस पर्टिकुलर स्कीम के माध्यम से। एक चीज़ हमें और पढ़नी है, that is PM Asha scheme. ठीक है, यूनियन कैबिनेट ने बोला है कि आपकी जो प्रधानमंत्री आशा स्कीम है ना, दैट इज प्रधानमंत्री अन्नदाता आय संरक्षण अभियान स्कीम, इसको कंटिन्यू किया जाएगा। अब देखो यहाँ पे वर्ड क्या है ना, अन्नदाता। अन्नदाता मतलब होते हैं हमारे किसान, हमारे फार्मर। आय होता है मतलब कितनी उनकी कमाई होती है, संरक्षण, संरक्षण मतलब उसको हम प्रोटेक्ट करें, उनकी इनकम को हम प्रोटेक्ट करें, that is the meaning of PM Asha scheme. ठीक है, अब करेंगे कैसे इनकी आपकी, ठीक है, इसको इनकम को सपोर्ट कैसे करेंगे, इनकम को प्रोटेक्ट कैसे करेंगे। इसके लिए हमारे पास ना इसके अंतर्गत अलग अलग पार्ट्स हैं। जैसे एक है आपका प्राइस सपोर्ट स्कीम, इसके माध्यम से आपके जो पल्सेज, ऑयल सीड्स, कोपरा, ये किसानों से डायरेक्टली खरीदा जाएगा और ये खरीदा जाता है एमएसपी के ऊपर। ठीक है, तो किसानों को अगर एमएसपी मिलेगा तो डेफिनेटली क्या होगा, उनको फायदा होगा इस चीज़ के कॉरस्पॉन्डिंग, बिल्कुल उनको पैसा मिल रहा है।
इसके अलावा यहाँ पर हमारे सामने एक प्राइस स्टेबलाइजेशन फंड भी है, जिसके माध्यम से हम पल्सेज और बाकी अनियंस इन सब का बफर स्टॉक मेंटेन करते हैं, right. And accordingly buffer stock के माध्यम से क्या होता है ना कि कई बार ऐसा होता है कि मान लो प्राइसेस बहुत ज़्यादा हैं, तो उस केस में कंज्यूमर को प्रोटेक्ट करने के लिए हमने पहले ही प्रोक्योरमेंट कर रखा है, एक बफर स्टॉक बना रखा है। इसके अलावा जो सबसे इंपॉर्टेंट बात है ना यहाँ पे, वो जो आपको ध्यान में रखनी है, that is PDPS, price deficient price deficit payment scheme. कई बार ऐसा होता है कि मान लो कोई प्रोडक्ट है, जैसे हम बात कर लेते हैं ऑयल सीड की, मान लो ऑयल सीड का ना जो मार्केट में दाम है वो मार्केट में दाम बहुत ही कम चल रहा है, इनफैक्ट वो एमएसपी से भी कम चल रहा है। अब किसान को एमएसपी आपका मिल नहीं पा रहा, तो इस केस में पता क्या होगा, जो भी इसके बीच का अंतर होगा, यानी कि एमएसपी मान लो था सौ रुपये और मार्केट में दाम मिल रहा है अस्सी रुपये, तो इस केस में बीस रुपये का घाटा हो रहा है ना किसान को, तो बीस रुपये का जो डेफिसिट है ना, ये जो प्राइस डेफिसिट है, ये सरकार उस किसान को पे कर देगी। समझे इस बात को? तो बीस रुपए का एडिशनल बेनिफिट यहाँ पे मिल जाएगा, यानी कि उसको एमएसपी का इक्वलेंट दाम मिल जाएगा। तो ये नोटिस करो, farmer receive direct payment of the difference between the MSP and the market price for the registered sale. कि एमएसपी कम दाम के ऊपर आपको बेचना पड़ा ना, कोई दिक्कत वाली बात नहीं, जितना डेफिसिट था वो हम पे कर देंगे, समझे। तो इसका इंप्लीमेंटेशन पीरियड तीन से चार महीने का होता है। बाकी आप नोटिस कर पाओगे ऑयल सीड्स के लिए आपको देखने को मिल जाएगा। तो इस तरह से सरकार, सेंट्रल गवर्नमेंट इसको कवर करती है। तो इसको यहाँ पे आगे और बढ़ाया जा रहा है। तो लॉन्च ईयर इसका दो हज़ार अठारह था। कोशिश यही है कि किसानों को फेयर प्राइस मिलता रहे उनके एग्रीकल्चर प्रोड्यूस के लिए। हमारी जो नोडल मिनिस्ट्री है यहाँ पे, that is ministry of agriculture and farmer welfare, इससे किसानों को हमारी सपोर्ट मिलती है एंड कहीं ना कहीं प्राइस वोलेटिलिटी भी मेंटेन रहती है, मतलब उसको कंट्रोल किया जाता है। फॉर एग्जांपल जैसे हमने प्राइस स्टेबलाइजेशन फंड के बारे में हमने डिस्कस कर ही लिया। इसके अलावा यहाँ पे इसके अंतर्गत आपको मार्केट इंटरवेंशन स्कीम भी देखने को मिल जाएगी कि पेरिशेबल क्रॉप्स के लिए हम इंश्योर करेंगे कि किसानों को डायरेक्ट पेमेंट मिले इंस्टेड ऑफ फिजिकल प्रोक्योरमेंट। तो ये सब स्कीम्स भी हैं, बट मेजर जो चीज़ आपको पता होनी चाहिए that is PDPS, price deficit payment scheme, इसको तो डेफिनेटली आपको पता होना ही चाहिए। तो दोस्तों ये थी आज की डिस्कशन। अब चल लेते हैं अपने एमसीक्यूज की तरफ। दो क्वेश्चंस का आंसर मैं आपसे एक्सपेक्ट कर रहा हूँ। पहला है आपका वर्ल्ड इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी ऑर्गेनाइजेशन के रिगार्डिंग एंड दूसरा आपके सामने क्वेश्चन है विद रिगार्ड्स टू एनपीसीआई। इन दोनों स्टेटमेंट्स को पढ़िए एंड इनका आप मुझे कमेंट्स में आंसर बता सकते हो कि इनमें से कौन सा ठीक है कौन सा गलत है। लास्ट टाइम मैंने होमवर्क दिया था, अब तो ये क्वेश्चन आप बहुत आराम से कर लोगे। जैसे पहली स्टेटमेंट यहाँ पे पूछी गई है कि फ्यूचर एंड ऑप्शन कॉन्ट्रैक्ट ना, इनको आप hedging as well as speculation दोनों के लिए इस्तेमाल कर सकते हो। बिल्कुल मैंने सारे मीनिंग्स बता दिए थे हेजिंग स्पेकुलेशन का, तो डेफिनेटली ये स्टेटमेंट करेक्ट है। दूसरा कह रहा है कि फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट का एक सेटलमेंट डेट होती है, क्या ये बात ठीक है? बताओ। बिल्कुल हमने देखा था कि एक्सपायरी डेट होती है। यहाँ पर कह रहा है ऑप्शन कॉन्ट्रैक्ट की कोई भी एक्सपायरी डेट नहीं होती। अरे नहीं भाई, ऑप्शन भी तो एक्सपायर होते हैं, जैसे वीकली एक्सपायरी होती है, मंथली एक्सपायरी होती है, तो उनकी भी एक्सपायरी होती है। ये सेकंड स्टेटमेंट आपकी इनकरेक्ट हो जाएगी, दोनों की आपकी एक्सपायरी डेट हमें देखने को मिल जाती है। प्रीमियम जो होते हैं वो कह रहा है कि आपके ऑप्शन कॉन्ट्रैक्ट के साथ एसोसिएट नहीं होते, और आपके फ्यूचर्स के साथ होते हैं। बिल्कुल उल्टा लिख दिया है। मैंने बताया था ना ऑप्शंस के अंदर आप क्या करते हो, थोड़ा सा प्रीमियम अमाउंट पे करके आप उसको खरीद लेते हो, राइट। तो प्रीमियम्स जो होते हैं वो आपके ऑप्शन के साथ लिंक्ड होते हैं, इसलिए तीसरा भी गलत है। कौन सा सही है? सिर्फ और सिर्फ ऑप्शन नंबर ए वन ओनली। दूसरा मैंने आपको होमवर्क दिया था प्लानिंग कमीशन के बारे में, यहाँ पर आप इसको पढ़ो। देखो कह रहा है कि प्लानिंग कमीशन रिस्पॉन्सिबल था फाइव ईयर प्लान्स को फॉर्मुलेट करने के लिए एंड वही कहीं ना कहीं फंड्स एलोकेट करता था। बिल्कुल आप जानते होंगे प्लानिंग कमीशन को बनाया गया था 1950 के अंदर, राइट। एंड इसका काम बिल्कुल यही था, जितने भी फाइव ईयर प्लान्स हैं वो हमें इसी के कॉरस्पॉन्डिंग देखने को मिलते हैं। और इनफैक्ट इसके बाद 2015 के अंदर हमारे सामने नीति आयोग आता है, राइट। तो जो सेकंड स्टेटमेंट कह रही है कि नीति आयोग को स्टैब्लिश किया गया था ताकि cooperative federalism and competitive federalism के ऊपर फोकस कर पाएं एंड कहीं ना कहीं एडवाइस दे पाएं। बिल्कुल ये एक एडवाइजरी बॉडी है, स्ट्रेटेजिक एंड टेक्निकल एडवाइस देती है सेंट्रल एंड स्टेट गवर्नमेंट को, पॉलिसी मेकिंग के अंदर बहुत इंपॉर्टेंट रोल है। तो एक्चुअल में आप नोटिस करोगे ना दोनों की दोनों स्टेटमेंट बिल्कुल यहाँ पे करेक्ट देखने को मिलती है। अब ऐसे केस में आपको डाउट हो सकता है कि सर ऑप्शन ए ठीक है या ऑप्शन बी ठीक है, क्योंकि स्टेटमेंट तो दोनों ठीक है, वो तो हमने पकड़ लिया, पर क्या स्टेटमेंट टू यहाँ पे इसकी करेक्ट एक्सप्लेनेशन है या नहीं है, ये कैसे पता लगेगा? देखो जब भी आपको इसमें डाउट आए ना, आप इसमें एक वर्ड यूज करो बिकॉज। अगर बिकॉज लगाने की वजह से स्टेटमेंट वन और टू साथ में सेंस बना रही हैं तो ऑप्शन ए सही होगा, अदरवाइज स्टेटमेंट बी सही होगा। इस केस में आप नोटिस करो स्टेटमेंट वन ठीक है, स्टेटमेंट टू भी ठीक है, पर उनका आपस में डायरेक्ट लिंकेज नहीं देखने को मिल रहा, राइट। इसीलिए करेक्ट एक्सप्लेनेशन इसको नहीं बोलेंगे, ऑप्शन नंबर बी ठीक होगा कि both are correct but statement two is not the correct explanation for statement one. I hope ये बात आप सबको समझ आ गई होगी। अब दोस्तों बात करें अपने मेंस क्वेश्चन की, तो यहाँ पर एक क्वेश्चन है डिसइन्वेस्टमेंट के रिगार्डिंग, ये मैं आपको होमवर्क दे रहा हूँ, ये आप ट्राई कीजिएगा एंड इसका आंसर आप मुझे कुछ पॉइंटर्स के फॉर्म में नीचे कमेंट्स में बता सकते हो। लास्ट वीक मैंने आपको होमवर्क दिया था प्रिसीजन फार्मिंग के बारे में, राइट। तो ये आप इसका आंसर चलिए आज ही डिस्कस कर लेते हैं।
दोस्तों एक छोटा सा टॉपिक आप सबके साथ मैं डिस्कस करना चाहता हूं, जिसका नाम क्या है, जिसका नाम है आपके सामने प्रिसीजन फार्मिंग। तो आप पूछेंगे ये क्या चीज़ है sir precision farming? Precision word आपने सुना होगा, बेसिकली प्रिसाइज वर्ड से ही निकला है। प्रिसाइज का अर्थ यही होता है कि आपको हर चीज़ एग्जैक्ट मात्रा में पता हो। कहने का मीनिंग क्या है? देखो यार, कई बार आप लोग भी नोटिस करते हो कि आप लोगों ने जैसे फ्लड इरिगेशन सुना होगा। फ्लड इरिगेशन पता क्या होता है कि खेत पूरा पानी से भर दिया जाता है, राइट, कि पूरा का पूरा खेत पानी से भर दिया गया। अब क्या मुझे एक बात बताओ, जो पूरा खेत पानी से भर दिया गया वो उतना ही पानी चाहिए था या उससे दस लीटर कम चाहिए था या पाँच सौ लीटर कम चाहिए था? किसी को नहीं पता है ना, बस भर दिया अंदाजे से। चलो ठीक है, पानी तो एक एग्जाम्पल हुआ। बाकी इसके अलावा आपको कितना फर्टिलाइजर डालना था, अब ये भी सब अंदाजे से ही चल रहा है कि इतना फर्टिलाइजर यहाँ गिरा दिया, इतना यहाँ पे गिरा दिया। पर आप नोटिस कर रहे हो इससे बड़ी सारी दिक्कतें आती हैं, बहुत दिक्कतें हैं इससे कि एक तो यार चलो रिसोर्सेज की इनएफिशिएंट यूजेज है, पानी जितना चाहिए था उससे कहीं गुना ज़्यादा डाल दिया या कम डाल दिया, कितनी सनलाइट चाहिए थी, कितने फर्टिलाइजर चाहिए थे, कितना पेस्टिसाइड चाहिए था, हमें आइडिया ही नहीं है कुछ भी।
मैंने आप लोगों से पहले भी डिस्कस किया था कि यार जैसे फॉर एग्जांपल एक मिट्टी की अगर हम बात करें, एक मिट्टी के अंदर कितनी आपकी मिट्टी के अंदर उसका नाइट्रोजन, फॉस्फोरस, पोटेशियम, सल्फर क्या कंसंट्रेशन है, कौन सा न्यूट्रिएंट चाहिए, ये हमें पता होना चाहिए ना, किस चीज की कमी है पता होना चाहिए, तभी तो हम उसके ऊपर वो चीज डाल पाएंगे। अगर आप चीज इमेजिन करो, अगर हम ऐसी खेती करें जहां पर हमें पता हो कि एग्जैक्ट कितना पानी चाहिए, एग्जैक्ट कितना फर्टिलाइजर चाहिए, एग्जैक्ट हर चीज जब हमें पता होगी, हम उसी मात्रा में डालेंगे, तो क्या आपको नहीं लगता कि यहां पर हमारे पास जो आउटपुट निकल के आएगा, रिसोर्स एफिशिएंसी बहुत ज्यादा आएगी उसके अंदर? आंसर इज यस। इसी चीज को बोलते हैं प्रिसीजन फार्मिंग। मैं आपको कुछ एग्जांपल दिखाता हूँ। जैसे फॉर एग्जांपल एक चीज को बोलते हैं जीपीएस सॉइल सैंपलिंग। जो मैं अभी आपको एग्जांपल दे रहा था ना कि आपका सॉइल का सैंपल आपके पास हो, तो उसके माध्यम से आप सॉइल के रिगार्डिंग डिफरेंट डिफरेंट डेटा निकाल सकते हो कि एक तो पीएच लेवल क्या है उस सॉइल का, पीएच लेवल आपको पता लगेगा, उसके अंदर न्यूट्रिएंट्स कितने हैं, कहां तक किस चीज की कमी है। अगर ये फैक्टर्स आपको पता होंगे तभी आप उसके ऊपर एक्शन ले पाओगे, तभी आप उसको चीज को ठीक कर पाओगे। तो यानी कि ना डेटा हमारे पास बहुत अच्छे से होना चाहिए। इसके साथ ही साथ लेट्स से अगर मैं बात करूं, जैसे मैं बात करता हूं रिमोट सेंसिंग की, अब रिमोट सेंसिंग टेक्नोलॉजी के माध्यम से क्या होता है, रिमोट सेंसिंग टेक्नोलॉजी ना एक सर्टेन लेवल से आपके लैंड, आपके वाटर रिसोर्सेज, इनको मैप करने की कोशिश करती है, उनको अंडरस्टैंड करने की कोशिश करती है कि कैसे कैसे हर चीज कहाँ पे अवेलेबल है। जैसे काफी सारे अलग अलग एप्लीकेशन होते हैं आपके स्पेस वगैरह में भी इसके और एप्लीकेशन देखने को मिल जाते हैं। कई बार एक एरिया के लेट से म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन के लिए भी बेनिफिट्स होते हैं। उसी तरह से एग्रीकल्चर के लिए भी आप रिमोट सेंसिंग टेक्नोलॉजी को यूज कर सकते हो। हमें पता होगा कि इस एरिया के क्या फिजिकल कैरेक्टरिस्टिक्स हैं, तो उसके रिगार्डिंग काम करना थोड़ा सा आसान हो पाएगा। तो एक्चुअल में कुछ नहीं है, प्रिसीजन फार्मिंग के अंदर हर एक इनपुट को आप बहुत ही प्रिसाइजली डालते हो एंड इसी वजह से इस चीज तक डेटा हमारे पास आने के लिए हम यूज करते हैं आईसीटी टेक्नोलॉजीज का, यानी कि इंफॉर्मेशन एंड कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजीज का। आप सॉइल को और प्लांट के पैरामीटर्स को मॉनिटर करते रहते हो, सही क्वांटिटी सही टाइम के ऊपर दी जाती है। अब ये जब चीजें होंगी तो आप जानते हो पोल्यूशन कम होगा। अब पोल्यूशन हर सेंस में बात कर रहा हूं, यहां पर सिर्फ पोल्यूशन आपका एक एयर पोल्यूशन की बात नहीं हो रही, आपका सॉइल का पोल्यूशन भी कम होगा, क्योंकि आपको पता है क्या चीज कितने मात्रा में डालनी है। अगर आपको पता है कैसे, जैसे आप बोलते हो ना कि वाटर यूज एफिशिएंसी एक चीज होती है कि कितना पानी एक्चुअल में डाला गया एंड कितना पानी एक्चुअल में उस पर्टिकुलर पौधे की जड़ तक पहुंचा, यही तो आपका वाटर यूज एफिशिएंसी हुआ। चाहे आप पानी कितना मर्जी डालते रहो, क्या फायदा अगर एक्चुअल में उस रूट को जितना पानी चाहिए था उतना मिला ही नहीं या उससे बहुत ज्यादा मिल गया। तो रिक्वायर्ड अमाउंट में कितना आपने इनपुट दिया, एक्चुअल में कितना उसका आउटपुट आया, यही आपकी वाटर यूज एफिशिएंसी को दर्शाता है। तो हमें उस एफिशिएंसी को इंप्रूव करने की जरूरत है।
एंड क्योंकि यहाँ पर आप अच्छी खासी टेक्नोलॉजी का यूज कर रहे हो तो आपके कहीं ना कहीं लेबर प्राइस भी काफी हद तक सेव हो सकते हैं, ठीक है ना। तो क्रॉप डाइवर्सिफिकेशन में मदद करेगा आपके, जैसे मैंने बताया इनपुट प्राइसेस भी यहाँ पे कम हो जाएंगे। तो ऐसा बताया जाता है कि आप नोटिस करोगे कि बहुत सारे अलग अलग डेटा हम जनरली ये बताते हैं कि जो इनपुट प्राइस है ना ऑन एन एवरेज 18 से 20 प्रतिशत तक कम हो जाता है एंड जो आपकी यील्ड होती है वो लगभग 30 से 100 परसेंट तक इंक्रीज हो सकती है। 30 परसेंट जैसे चावल और वीट में ऐसा देखा गया है कि अगर चावल और वीट के रिगार्डिंग आप प्रिसीजन फार्मिंग को लाते हैं, वहां पे वहां पर सही इनपुट्स को सही समय पे डालते हैं तो 30 परसेंट तक चावल और वीट की आपकी एफिशिएंसी बढ़ सकती है, यील्ड बढ़ सकती है। एंड अगर हम बात करते हैं हॉर्टिकल्चर की, जैसे आपका फ्रूट्स हो गया, आपके वेजिटेबल्स हो गया, उनके अंदर ये नंबर आपका हंड्रेड परसेंट तक भी जा सकता है, यानी कि जितनी आपकी प्रोडक्शन थी उसका डबल भी हो सकता है, राइट। बाकी आप नोटिस करोगे, ठीक है ना, कि बहुत अच्छे से फर्टिलाइजर्स को आप जब सही मात्रा में यूज करोगे तो उनका फर्टिलाइजर का यूज कम हो जाएगा। एक्चुअल में होता पता क्या है, जैसे आप लोगों ने यूरिया का एप्लीकेशन देखा होगा, यूरिया के लिए ना बड़े बड़े बोरियां आती हैं, पैंतालीस किलो की नॉर्मली एक बोरी होती है, तो किसान पूरी की पूरी वो बोरी डाल देते हैं। क्या वो पूरी बोरी जरूरत थी? पर अगर हमारे पास प्रॉपर डेटा होगा कितना फर्टिलाइजर चाहिए होगा, तो प्रिसीजन फार्मिंग के माध्यम से हम वही सारी चीजें कर पाएंगे। तो ध्यान रखने वाली बात यह है, एक हम जो बात करते हैं ना स्मार्ट एग्रीकल्चर की, तो स्मार्ट एग्रीकल्चर का ही आपका एक एप्लीकेशन है क्या, प्रिसीजन फार्मिंग। हमारे पास प्रॉपर डेटा होगा, इंफॉर्मेशन एंड कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजीज के माध्यम से हमारे तक ये चीजें पहुंचेंगी, वायरलेस डिटेक्टर नेटवर्क्स हो गया, आपके ड्रोन्स के माध्यम से हम चीजें कर पाएंगे, रोबोट्स को यहाँ पे यूज करते हैं, जियो स्पेशल स्ट्रेटजीज, इन सबको यूज करते हुए एक प्रिसाइज मैनर के अंदर एंड प्रॉपर क्वांटिटी के अंदर सारे इनपुट्स डाले जाते हैं, चाहे वो पेस्टिसाइड्स हो, फर्टिलाइजर हो, वाटर हो, एंड इन सब के माध्यम के ऊपर ही हम प्रोडक्टिविटी एंड यील्ड को मैक्सिमाइज कर सकते हैं। तो पॉइंट यही ध्यान में रखना है कि डेफिनेटली प्रिसीजन फार्मिंग अपने आप में एक बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट एप्लीकेशन है स्मार्ट एग्रीकल्चर की। बट इंपॉर्टेंट बात ये बन जाती है क्योंकि देखो दोस्तों, देश में हमारे जो ज़्यादातर जो किसान हैं वो छोटे किसान हैं, उनके पास ये सब चीज़ें होना, आईसीटी, रोबोटिक्स, ड्रोन्स, ये सब थोड़ा टाइम टेकिंग प्रोसेस है। इंडिया में अभी ये बहुत ही इनिशियल स्टेजेस में है, तो अभी टाइम लगेगा इस चीज़ को इवॉल्व होने के अंदर, इस चीज़ को और बेहतर होने के अंदर। Plus at the same time अभी भी इंडिया में जैसे सब तक ये चीज़ें नहीं पहुंच पाई हैं, डिजिटल लिटरेसी अभी तक कंप्लीटली नहीं है, डिजिटल डिवाइड हमें देखने को मिलता है। तो इसके फायदे स्टार्टिंग में हो सकता है डेफिनेटली हमारे जो बड़े किसान हैं उन तक पहुंचे, पर समय के साथ साथ अगर हमें अपने एग्रीकल्चर को प्रोडक्टिव बनाना है, अगर किसानों की इनकम्स को काफ़ी इंक्रीज करना है, तो वहां पर हमारा प्रिसीजन फार्मिंग का भी बहुत इंपॉर्टेंट रोल रह सकता है। इंपॉर्टेंट बात यही ध्यान में रखिएगा कि हो सकता है इसके ऊपर डायरेक्ट क्वेश्चन ना आए, पर किसी जगह के ऊपर आप इसे कंक्लूजन के अंदर, वे फॉरवर्ड के अंदर या फ्यूचर में हम क्या क्या चीजें अडॉप्ट कर सकते हैं, वहां पर प्रिसीजन फार्मिंग को आप डेफिनेटली अपने आंसर्स में कोट कर सकते हैं।